गुड मॉर्निंग दोस्तों, MANOJ KUMAR GIRI के इस टेक्निकल चैनल में आपका स्वागत है। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य करें। इसके पहले हम वर्नियर कैलिपर के अल्पतमान और उसको पढ़ने का तरीका बता रहे थे। आज हम लोग FITTER 3RD SEMESTER के जो FITTER 3RD SEMESTER के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट्स है, ये NSQF level का क्वेश्चन है। अब जो भी एग्ज़ाम आगामी परीक्षाएँ परीक्षा परीक्षाओं में किए जाएँगे वो NSQF level से होंगे, तो उसको ध्यान में रखकर ये पेपर को बनाया गया है। आज इसे हम सॉल्व कराएँगे। इसमें पूछा है which special file use for narrow work, यानी संकीर्ण कार्य के लिए किस विशेष फाइल का उपयोग किया जाता है। तो संकीर्ण कार्य के लिए जिस फाइल का हम यूज करते हैं उसका नाम है पीलर फाइल। पीलर फाइल का यूज हम संकीर्ण कार्य के लिए करते हैं। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि why slotted are provide in the slotted castle nut, यानी स्लॉटेड कैसल नट में स्लॉट क्यों दिए जाते हैं। तो करा स्प्लिट पिन को फिक्स करने के लिए, यानी to fix the split pin, अच्छी दिखावट के लिए, फॉर गुड अपीयरेंस, नट का वजन कम करने के लिए, reduce the weight for nut, D करा है आसान से हटाने और फिट करने के लिए, for for easy removal and fitness fitment. तो इसका ऑप्शन हो जाएगा जो स्लॉटेड कैसल नट होता है वो ऊपरी कॉलर पे उसके स्लॉट कटा होता है जिसमें हम पिन लगाकर लॉक करते हैं। ये एक लॉकिंग डिवाइस नट है। तो इसका आंसर हो जाएगा स्प्लिट पिन को फिक्स करने के लिए, क्योंकि पूछ रहा है स्लॉटेड कैसल नट में स्लॉट क्यों दिए जाते हैं, तो स्प्लिट पिन को फिक्स करने के लिए या स्थान देने के लिए। चौथा क्वेश्चन कर रहा है, अगला क्वेश्चन कर रहा है what is the name of limit plug gauge, limit gauge, इस लिमिट गेज का गेज का नाम क्या है। तो यह जो गेज है ये प्लग गेज के अंतर्गत आता है। प्लग गेज में जिसके एक ही तरफ गो और नो गो बने होते हैं उसे हम प्रोग्रेसिव प्लग गेज के नाम से जानते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, प्रोग्रेसिव प्लग गेज। चौथा क्वेश्चन कर रहा है what is the name of gauge, इस गेज का नाम क्या है। इस गेज का नाम, ये गेज है, इसी गेज का हमें नाम पूछ रहा था। करा है कि ये रिंग गेज है, प्लग गेज है, टेपर रिंग गेज है या टेपर प्लग गेज है।
प्लग गेज होगा था तो वह केवल अंदरूनी डाया चेक करता है, जो प्लग गेज होता है, चाहे वो टेपर हो, चाहे प्लेन हो, चाहे थ्रेडेड हो, वो अंदर होना चाहिए। लेकिन रिंग गेज जो होता है वो बाहरी चीज़ों को चेक करता है, वो बाहरी डाया प्लेन हो या बाहरी डाया पर थ्रेड कटा हो या बाहरी डाया जो है टेपर हो। तो रिंग मतलब अंगूठी, और अंगूठी हमेशा बाहरी डाया चेक करता है। तो यहाँ पर रिंग गेज और ये प्लेन रिंग गेज है, तो ऐसा ऑप्शन तो है नहीं इसमें, इसका नाम हो जाएगा रिंग गेज। यदि ऑप्शन में प्लेन रिंग गेज होता तो हम प्लेन रिंग गेज पर मारते हैं, क्योंकि ये रिंग गेज के अंतर्गत प्लेन रिंग गेज है। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि which gauge in use, which gauge is use to check the gap between the matching parts, यानी मिलने वाले भागों के बीच गैप की जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है। यानी दो मैचिंग पार्ट्सों के बीच का गैप और दो मैचिंग पार्ट्सों के बीच के गैप को चेक करने के लिए करा है कि स्लिप गेज का प्रयोग करेंगे, प्लग गेज का प्रयोग करेंगे, फीलर गेज का या रेडियस गेज का। तो फीलर गेज जो होता है इसे हम थिकनेस गेज कहते हैं और ये हमेशा दो पार्ट्सों के बीच का गैप चेक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा फीलर गेज। छठवां क्वेश्चन कह रहा है which material is use to clean the slip gauge, slip gauge को साफ करने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है। स्लिप गेज को यदि हमें साफ करना हो तो उसे किस मटेरियल साफ करेंगे, करा है वैक्स यानी मोम से, केरोसिन यानी मिट्टी का तेल, सोल्यूबल ऑयल घुलनशील तेल और कार्बन टेट्रा क्लोराइड। तो ऑप्शन डी सही होगा, carbon tetra chloride, C T C. C T C से हम इसे साफ करते हैं। सातवां क्वेश्चन करा है किस सामग्री को चार्ज करने के बाद लैप प्लेट को धोना चाहिए, which material is to wash off the lapping plate after charging, यानी चार्जिंग के बाद लैपिंग प्लेट को किसे साफ करना चाहिए। तो ऑप्शन करा है ऑयल तेल से, केरोसिन से, कूलेंट ऑयल या पेट्रोलियम जेली। तो जब लैपिंग प्लेट चार्ज हो जाता है तो उसे साफ करने के लिए हमेशा केरोसिन का प्रयोग किया जाता है, मिट्टी का तेल। ऑप्शन बी सही होगा इसका। आठवां क्वेश्चन करा है कि which material is use to protect slip gauge for rust, यानी स्लिप गेज को जंग से बचाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है। तो स्लिप गेज को जंग से बचाने की बात कर रहा है तो हमेशा जंग से बचाने के लिए स्लिप गेज को करा है ऑयल का प्रयोग करेंगे, वैक्स का प्रयोग करेंगे, केरोसिन का प्रयोग करेंगे या पेट्रोलियम जेली। तो इसके लिए ऑप्शन डी सही होगा, हम हमेशा पेट्रोलियम जेली का प्रयोग करते हैं।
करा है what is the produced procedure to build up the slip gauge for particular dimension, यानी विशेष आयाम के लिए किस गेज का उपयोग का निर्माण करने की प्रक्रिया क्या है। यानी what ringing with the largest slip gauge, सबसे बड़े स्लिप गेज के साथ विंगिंग शुरू करें। Maximum number of block, block की अधिकतम संख्या से। सी करा built up with grade zero accuracy, grade zero accuracy के साथ निर्मित। Option D start ringing with the small slip gauge, यानी छोटी स्लिप गेज से विंगिंग शुरू करें। तो जब भी हम विंगिंग शुरू करते हैं, यानी रिंगिंग ऑप्शन जब हम शुरू करते हैं जोड़ने की प्रक्रिया, तो हमेशा स्टार्टिंग जो होती है वो हमारा होता है क्या, स्मॉल, यानी छोटे स्लिप गेज से विंगिंग शुरू करना चाहिए। ऑप्शन डी सही होगा। दसवां कह रहा है कि what is the name of the gauge, इस गेज का नाम क्या है। ये हमारा स्नेप गेज के अंतर्गत आता है। स्नेप गेज में कई ठो कई प्रकार के गेज होते हैं। इसमें गो और नो गो एक सिरे पर बने हैं और इसके साइज को हम छः मिलीमीटर तक कम और अधिक कर सकते हैं। इस गेज का नाम पूछ रहा है कि क्या होगा, तो कह रहा है plain snap gauge, thread snap gauge, thread pitch gauge, adjustable snap gauge. अभी हमने बताया कि ये छः मिलीमीटर साइज को ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकता है, तो इसीलिए इसका नाम है एडजस्टेबल स्नैप गेज। ग्यारहवां क्वेश्चन, किस फिनिशिंग प्रक्रिया में डायमेंशन एक्यूरेसी की हाई डिग्री होती है। कह रहा है कि which finishing process have a high degree of dimension accuracy. पहला ऑप्शन कह रहा है फाइलिंग में, फाइलिंग के द्वारा हाई एक्यूरेसी प्राप्त होगा, टर्निंग के द्वारा, ग्राइंडिंग के द्वारा या लैपिंग के द्वारा। तो सबसे ज़्यादा जो फिनिशिंग होती है वो होनिंग से होती है, लेकिन होनिंग से भी अच्छी होनिंग के से थोड़ी कम फिनिशिंग जो करती है वो लैपिंग करता है। उसके बाद हमारी ग्राइंडिंग प्रक्रिया आती है। तो इसमें ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, option D, option D lapping. Lapping जो होगा इसमें फिनिशिंग की सबसे अच्छी क्रिया देगा। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है which the abrasive use for lapping soft steel and non ferrous metal. किस अपघर्षक अब्रेसिव का उपयोग नरम इस्पात और अलौह धातुओं अलौह धातुओं के लैपिंग के लिए किया जाता है। तो हमेशा जो हम अलौह धातुओं को और नरम धा नरम इस्पात और अलौह धातुओं की लैपिंग के लिए जो हम इस, इस अब्रेसिव यूज करते हैं वो होता है, देखिए यहाँ पर लिखा है option silicon carbide, diamond, boron carbide और फ्यूज एल्यूमिना। तो ऑप्शन यहाँ पर होगा इसी के जगह हमारा ये ऑप्शन जो है हमारा ये मिस्टेक ऑप्शन है, यहाँ पे होना चाहिए था जो हमारा ऑप्शन होगा ऑप्शन डी के स्थान पे होना चाहिए aluminium oxide, aluminium aluminium oxide, oxide जो होगा हमारा ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर होना चाहिए था एल्युमिनियम ऑक्साइड, तो अब एल्युमिनियम ऑक्साइड होगा। अब्रेसिव उपयोग नरम इस्पात और धातुओं की लैपिंग के लिए जो अब्रेसिव यूज होता है वो होता है एल्युमिनियम ऑक्साइड, वो लैपिंग के लिए है, ये लैपिंग के लिए है। तेरहवां क्वेश्चन हमारा पूछ रहा है कि लैपिंग प्लेट की सतह पर ग्रूव प्रदान, ग्रूव क्यों प्रदान किए जाते हैं? What what groove are provide on the surface of the lapping plates. Lapping plates में ग्रूव क्यों प्रदान किए जाते हैं? करा है टू अलाउ एक्सपेंशन, विस्तार की अनुमति देने के लिए, to provide clearance, to return the abrasive, अपघर्षण को बनाए रखने के लिए, टू परमिट माइनर एडजस्टमेंट। तो विस्तार करा है कि लैपिंग प्लेट की सतह पर ग्रूव क्यों प्रदान किए जाते हैं, तो ये अपघर्षण को बनाए बनाए रखने के लिए इसका प्रयोग हम करते हैं, टू रिटेन द अब्रेसिव, यानी अपघर्षण को बनाए रखने के लिए, स्थान देने के लिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है हमारा forty question, what is the method of surface hardening. Surface hardening करने की विधि क्या है? इस विधि का नाम पूछ रहा है। कह रहा है कि नाइट्राइडिंग या पैक कार्बोराइजिंग, फ्लेम हार्डनिंग या इंडक्शन हार्डनिंग। तो यह जो विधि है ये हमारा पैक कार्बोराइजिंग के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि सरफेस हार्डनिंग करने की विधि का क्या नाम है? What is the method of surface hardening. Surface hardening की यह विधि का नाम पूछ रहा है। कह रहा है नाइट्राइडिंग है, case hardening, flame hardening, induction hardening. तो इसका जो ऑप्शन सही है वो है इसमें से ये जो हम कर रहे हैं ये है फ्लेम हार्डनिंग। इसी तरह नाइट्राइडिंग भी होता है, लेकिन उसमें कॉपर की जो तारें होती हैं वो लपेटी जाती हैं, तो इसमें लपेटी नहीं गई हैं, इसको आ, हम क्या कर रहे हैं फ्लेम की तरह, फ्लेम के द्वारा हार्ड और हार्डनिंग प्रोसेस कर रहे हैं, तो ये हमारा फ्लेम हार्डनिंग होगा। सोलहवां क्वेश्चन कर रहा है कि what is the name of the heat treatment process for rich Reheating the hardness steel to a temperature below forty hundred degree centigrade follow by cooling followed by cooling. 400 degree centigrade से नीचे के तापमान पर कठोरीकृत स्टील को पुनः गर्म करने की, करके फिर ठंडा करने के लिए किस किया गया ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया का नाम क्या है? यानी कह रहा है कि 400 डिग्री से नीचे के तापमान पर कठोरीकृत स्टील को, एक स्टील है जिसको 400 डिग्री सेंटीग्रेड तक हमने गर्म किया है, फिर ठंडा करने के लिए किया गया ऊष्मा उपचार क्या क्या, क्या नाम है? तो इसमें पूछ रहा है ऑप्शन करा है एनलिंग, तो एनलिंग हम नहीं करते हैं। एनलिंग अपर टेम्परेचर से 30 से 40 डिग्री, 30 से 50 डिग्री अधिक टेम्परेचर पर किया जाता है। हार्डनिंग, हार्डनिंग भी नहीं होगा। नॉर्मलाइजिंग भी हम नहीं कह रहे, नॉर्मलाइजिंग भी नहीं होगा। इसमें जो ऑप्शन बचा वो है हमारा टेम्परिंग, तो हम इसके लिए टेम्परिंग करते हैं। सत्रहवां question, why the tempering process carry out steel, steel में टेम्परिंग प्रक्रिया क्यों की जाती है? जो स्टील है उसमें टेम्परिंग हम क्यों करते हैं? करें टू ऐड कट एबिलिटी, काटने की क्षमता जोड़ने के लिए, मतलब बढ़ाने के लिए। To relieve stress and stress, stress और स्ट्रेन को दूर करने के लिए। To refine the grain structure, grain structure को परिष्कृत करने के लिए। To regular the hardness and toughness, तो ऑप्शन इसका डी सही होगा, to regular the hardness and toughness, कठोरता और टफनेस को रेगुलर करने के लिए। अठारहवां क्वेश्चन करा है, what is the purpose of annealing in steel, steel में एनलिंग का उद्देश्य क्या है? टू ऐड कटिंग एबिलिटी, यानी कट काटने की क्षमता जोड़ने के लिए, पहला ऑप्शन था। दूसरा ऑप्शन है टू इंक्रीज वेयर रेजिस्टेंस, घिसने के प्रतिरोध को बढ़ाने के लिए। सी करा to relieve the internal stress, आंतरिक स्ट्रेसों को दूर करने के लिए। To refine the grain structure of the steel, steel की ग्रेन स्ट्रक्चर को परिष्कृत करने के लिए। तो ऑप्शन क्या होगा? The refine, to refine the grain structure of steel, उसकी आंतरिक संरचना को परिष्कृत करने के लिए। आंतरिक स्ट्रेसों को दूर करने के लिए हम नॉर्मलाइजिंग करते हैं और स्ट्रक्चर परिष्कृत करने के लिए हम एनलिंग करते हैं। तो एनलिंग पूछ रहा था, तो ये ऑप्शन डी सही होगा। What is the name of key, इस की का नाम पूछ रहा है, तो कह रहा है कि संग की है, कि फीदर की है, कि फ्लैट सैडल की है, कि हालो सैडल की है। तो इस की का जो नाम है इस की का जो नाम है वो है फीदर की। इस की का नाम है फीदर की। बीसवां क्वेश्चन करा है what is the purpose of key. Key का उद्देश्य क्या है? टू ट्रांसमिट टॉर्क, यानी टॉर्क को ट्रांसमिट करने के लिए, असेंबली पर्पस, असेंबली के कार्य के लिए, lock the assembly part, assembly parts भाग को लॉक करना, या permit clearance between matching parts, मिलने वाले भागों के बीच क्लियरेंस प्रदान करना। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो होगा A, to torque to transmit torque, torque को ट्रांसमिट करने के लिए। कह रहा what is the ratio of keyway taper, keyway taper का अनुपात क्या होगा? की वे टेपर का अनुपात क्या है? तो की का जो टेपर अनुपात होता है वो सभी लोग जानते हैं, मैं मैक्सिमम लोग जानते ही हैं कि की का जो टेपर अनुपात होता है वो होता है एक संबंधे सौ। आगे आगे चलते हैं। What is the name of key, पूछ रहा है कि बाईसवां क्वेश्चन में कि what is the name of key, इस की का क्या नाम है? तो यह टेपर की है, देखने से ही पता चल गया, देखने से ही मालूम हो जाता है कि यह टेपर में है, तो इसलिए यह टेपर की, फ्लैट सैडल की, पैरेलल संग की, हालो सैडल की, तो यह टेपर की है। करा है कि which type of material screw used useful for self tapping on hard and brittle metal, यानी कठोर या भंगुर सामग्री पर स्व टैपिंग के लिए किस प्रकार के स्क्रू का उपयोग किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। करा है कि self piercing, thread cutting, thread forming या हैमर ड्रिवन स्क्रू। तो जो सेल्फ टैपिंग स्क्रू के अंतर्गत ये सेल्फ टैपिंग, थ्रेड फॉर्मिंग या थ्रेड कटिंग, ये सब जो हैं ये सेल्फ टैपिंग स्क्रू के अंतर्गत आते हैं। और इसमें जो होता है भंगुर और भंगुर या कठोर धातुओं की टैपिंग के लिए हमेशा थ्रेड कटिंग स्क्रू का हम प्रयोग करते हैं। तेईसवां क्वेश्चन, चौबीसवां चौबीसवां क्वेश्चन करा है कि what is the advantage of wing nut. Wing nut का उपयोग कहाँ किया जाता है? सभी जानते हैं जहाँ पर हम पार्ट्स को जल्दी खोलना कसना हो वहाँ पर हम विंग नट का उपयोग करते हैं, लेकिन इस ऑप्शन में ऐसा कुछ है नहीं, लिखा है in coach coach build building work, coach निर्माण कार्य में, हैवी ड्यूटी असेंबली वर्क, भारी कार्य वा, क्षमता वाले असेंबली कार्य में, loosen and tight without wrench, ढीला और कसने ढीला और कसने को रिंच के बिना, ढीला और कस को रिंच के बिना। और डी कह रहा है प्रोवाइड डेकोरेटिव अपीयरेंस, सजावटी उपस्थिति प्रदान करने के लिए। तो ये ऑप्शन होगा डी, सी, ऑप्शन सी होगा, सॉरी ऑप्शन सी होगा loose and tight without wrench, यानी जो हमारा विंग नट होता है उसे हम बिना रिंच की सहायता से खोल और कस सकते हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन करा है what is the name of gauge, इस गेज का क्या नाम है। देखते हैं कि गेज कौन सा है। इस गेज का नाम पूछ रहा है, इस गेज का नाम क्या है। तो करा है कि यह गेज जो है वह हमारा पिच गेज है या एंगल गेज है या फिलर गेज है या रेडियस गेज है। तो यह जो गेज है यह हमारा कौन सा गेज है, रेडियस गेज। इसका प्रयोग आंतरिक बाह्य रेडियस को चेक करने के लिए किया जाता है। छब्बीसवां क्वेश्चन कर रहा है कि which gauge in use to check the accuracy of of an external thread, बाहरी चूड़ी की सटीकता की जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है। नहीं, अभी हमने बताया था कि बाहरी जब किसी चीज़ को चेक करना हो तो हमेशा हम रिंग, रिंग वाली जो गेजें होती हैं उनका प्रयोग करते हैं। और जब थ्रेड है बाहरी तो थ्रेड रिंग गेज हो जाएगा। तो यहाँ ऑप्शन क्या होगा सही, थ्रेड रिंग गेज। अगर वहीं अंदरूनी चूड़ी चेक करना होता तो थ्रेड प्लग गेज हो जाता। सत्रह सत्ताईसवां सत्ताईसवां क्वेश्चन करा है what is the instrument use in measuring external diameter, बाहरी व्यास को मापने के लिए मापने में किस उपकरण का उपयोग किया जाता है या उपयोग किया गया जाता है, यानी यहाँ पर होना चाहिए था किया गया है कि what is the instrument use measuring external diameter, यानी इस डायमीटर को चेक करने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया गया। कह रहा है कि वर्नियर कैलिपर, ये तो गलत है, वर्नियर कैलिपर है नहीं। आउटसाइड कैलिपर ये भी नहीं है। पैरेलल लेग कैलिपर ये भी नहीं है। पे कह रहा है कि pair of special jaw of using slip gauge, तो स्लिप गेज के द्वारा हम किसी बेलनाकार जॉब के बाहरी सरफेस को या बाहरी डाया को हम माप सकते हैं। तो इसका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन डी सही होगा इसका। अड़तीसवां क्वेश्चन पूछ रहा है कि Find out the height of slip gauge. Slip gauge A की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, मतलब स्लिप गेज की ऊंचाई पूछ रहा है और दिया है आ, साइन, जो साइन थीटा का मान दिया है वो है कह रहा है कि 25 डिग्री है और 25 डिग्री का मान जो दिया है तो इसका फार्मूला जो होता है, पहले फार्मूला हम देखते हैं क्या होता है। होता है साइन, साइन थीटा बराबर होता है क्या, लंब बटे कर्ण। और साइन थीटा का जो मान दिया है वो दिया है शून्य दशमलव शून्य दशमलव शून्य दशमलव फोर टू टू सिक्स बराबर। लंब क्या है, लंब जो है, जो लंब है हमारा वो है साइन स्लिप गेज की ऊंचाई, स्लिप गेज की ऊंचाई। और कर्ण क्या है, साइन बार की लंबाई, और साइन बार की लंबाई जो दिया है वो क्या है, 200। तो एल बराबर क्या हो जाएगा भाई, एल बराबर हो जाएगा शून्य दशमलव four two two six into two zero zero यानी दो सौ। इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो एल बराबर हो जाएगा जो स्लिप गेज की ऊंचाई है जिसे ए से प्रदर्शित किया गया है तो ये हो जाएगा eight four point five two millimetre. Option जो होगा इसका सही होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी जो होगा इसका सही होगा चौरासी दशमलव फाइव टू मिलीमीटर। इसका ऑप्शन जो सही है वो है ऑप्शन बी। करा है उनतीसवां question, how many set of feeler gauge are available as per B I S. Feeler gauge के कितने सेट होते हैं? तो फीलर गेज जो होता है वो चार सेट में पाया जाता है, वन टू थ्री फोर। तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ऑप्शन बी सही होगा। तीसवां करा है कि what material is use to make radius and feeler gauge. Radius और फिलर गेज बनाने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? तो हमेशा जब हम गेज बनाते हैं तो वो जो बनाया जाता है वो गेज हमेशा जिसमें जंग ना लगे। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है कि मीडियम कार्बन स्टील, उच्च कार्बन स्टील, कठोरता, कठोर इस्पात, टूल स्टील, यानी जो ऑप्शन होगा वो टूल स्टील। इसमें टूल स्टील जो होगा हम स्लिप गेज इसी मटेरियल का बनाते हैं। ऑप्शन एक क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि what is the part of mark and X lapping tools. Lapping tool में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम, इस भाग का नाम जो है वो है स्लीट।
इसी से हम इसका साइज क्या करते हैं, कम और अधिक करते हैं, यानी इसके डाया को हम बढ़ाते और घटाते हैं। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा स्लीट। अगला क्वेश्चन करा है बत्तीसवां कि what is the purpose of slit provide in the lapping tool. Lapping tool में प्रदान किया गया स्लीट का उद्देश्य। अभी हम स्लीट पढ़े थोड़ी देर पहले ही देखें कि स्लीट का क्या काम था, उसके डाया को घटाना और बढ़ाना। तो यहाँ पर पूछ रहा है विस्तार के लिए, फॉर एक्सपेंशन, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, यानी विस्तार करने के लिए। स्लिप गेज का जो स्लिप लैपिंग प्लेट में जो होता है स्लीट का उद्देश्य जो होता है वो होता है क्या, एक्सपेंशन, यानी विस्तार, उसके विस्तार को घटाने और बढ़ाने के लिए। तैंतीसवां क्वेश्चन कह रहा है इस ऑपरेशन का क्या नाम है। ये एक टूल है जो जॉब के बाहरी सरफेस को क्या कर रहा है, फिनिश कर रहा है। तो कह रहा है कि what is the name of the operation, इस ऑपरेशन का क्या नाम है। कह रहा है आंतरिक रिंगिंग लैप, तो रिंगिंग लैप है, आंतरिक तो है नहीं है। करा एक्सटर्नल रिंगिंग लैप, एक्सटर्नल है, रिंग है, रिंग मतलब अंगूठी होता है बाहरी चीज़ को, तो इसका ऑप्शन जो हो जाएगा बी एक्सटर्नल रिंगिंग लैपिंग, यानी बाहरी रिंगिंग लैपिंग कर रहा है। चौंतीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि what type of abrasive are use in honing cast iron and non ferrous metal. Cast iron और नॉन फेरस मटेरियल की होनिंग के लिए किस प्रकार के अपघर्षण का उपयोग किया जाता है। तो देखिए नॉन फेरस मेटल के लिए जब होनिंग की बात करता है तो यहाँ पर हमेशा याद रखना कि सिलिकॉन कार्बाइड, सिलिकॉन कार्बाइड का प्रयोग हम नॉन फेरस मटेरियल की होनिंग के लिए करते हैं। आज के लिए इतना ही हमारे वीडियो में। यदि यह आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।